हाई आज हम common table expression के बारे में देखेंगे एक common table expression होता है यह temporary result है वो हम immediate select statement में इस्तमाल करता है इसलिए इसको common table expression करता है इसलिए मेरे पास है दो tables department और employee details का table है उसके बाद उससे में यहां में एक common table expression लिखा है इसमें में क्या मेरा output आता है एक department नीम से क्या क्या total number of employees कितना है उसके वो हमको आता है इसलिए मेरे पास यह big statement से common table expression लिखना है उसके बाद उसका नाम लिखना है common table expression का नाम में employee count है उसके दो column names declare किया है उसके बाद में select statement किया है department id और count particular department id में count कितना लोग है इसका यह query का output आता है देखो अभी यह select किया एक्जिकूट किया तो देखो यह particular id particular department को कितने कितने employee से यह वो हमको पता चला है और अभी अभी क्या हुआ next हमें यह common table expression immediate का select statement में use कर रही है में यहां देखो select department name और total count यह total count का column में यहां use किया मतलब यहां दो कॉलम्स है यह दो कॉलम्स यह दो कॉलम्स को रेफर करता है मतलब अभी count का total employees का है वो total count को रेफर किया हो में लिया वो from department लिया और join किया यहां employee count को मतलब यह expression result set temporary result set को में यहां इस्तेमाल कर रहे हूं यह statement में select statement में इस्तेमाल करके join करके में total data रेटरिक कर रहे हूं तो अभी में यह पूरा select करके किया तो देखो हम मुझको यहां output आया है like department name और total count कितना आया है इसे को यह two है, इस इसा मुझको total count name आया है वैसे मैं यहां तो column name declared किया है ऐसा declared नहीं किया तो क्या होता है देखते हैं यहां भी मैं यह same comment table expression दिया है उसको columns नहीं दिया है वो columns नहीं दिया तो हमें यह दो columns से हिस्तेमाल करें हैं तब यहां मैं Total Employees उसकर रही हूं, यहां Total Employees उसकर रही हूं, सो अभी मैं इसको select करके execute किया, तो same output ही आता है, यह difference किया है, यहां column name नहीं दिया, तो यह अंदर जो column name से है, वही ही use करना है, यह रहा यह, कि common table expressions तो without column name declare किया है, और तीसरा क्या है, हमें immediate में select statement में यह use कर सकते हैं, देखो मैं यहां यह example में, देखो यह, बिल्कुल immediate CTE, इसके CTE immediate में तो नहीं इस्तमाल किया, देखो पूरा select करके execute किया, देखो हमको क्या output common table expression defined, यह definition तो किया है, मगर immediate select statement में use नहीं किया, उसके बाद के select statement तो use किया, तो इसको हमको यहां error आ रही है, यह define तो किया, मतलब यह common table expression को हमें इस्तमाल नहीं किया है, select statement में, और क्या करने multiple, हमें ना multiple common table expressions लिख सकते हैं, यह एक ही with statement के साब से, इसलिए मैं यहां क्या, यह example में क्या कर रही हूं, यह दो, और different common CTEs लिख रही हूं, employee 1 और employee 2, दो CTEs लिख रही हूं, दोनों को मैं अलग कर रही हूं, कामा से, तो वो एक ही with को मैं दो, दो CTEs लिख रही हूं, इसमें मेरा क्या output आता है, यह जो department और employee details का दोनों department को join करके, और मैं यह filter कर रही हूं, EC और IT, only EC और IT का output आना चाहिए, देखो, यहां मैं execute किया, तो मेरा को सिर्फ EC और IT यह डीपार में आका output आ गया, ओके यह रहा, हमको, इसलिए यह, यह employee 1 का output यह, और IT, next employee 2 का, triple E और IIE का output आता है, यह एक CTE में रिखा है, और वो थूसरा CTE में रिखा है, यह दोनों को combine करके, मैं कहां union statement पूस्ट करके, मैं यह दोनों combine करके execute कर रही हूं, देखो, यह, select statement from employee 1 and employee 2 बारे में, ऐसा लिखा है, देखो, अभी मैं पूरा, select किया तो, with employee 1 और employee 2, पूरा मुझ को, for char, char का output आता है, देखो, यह, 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 और IT, यह, यह, रहा, हमारा output, बार वो char का output आ गया, मुझ को, यह, यह, रहा, multiple CTEs using a single with class, यह, रहा, common table expressions, मतलब, common table expression with statement में आता है, और immediate select statement में यह, यूज कर सकते है, यह, नही तो, यह, नहीं, यूज किया तो, यह, यूज कर सकते है, देखो, यह, बीच में, कोई यह, सब्सक्दाइट में यूज किया तो, वो table mुझ को, हमको error आता है, यह रहा हमारा, CTE, Common table expressions के बारे में, thank you, thank you for